हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आज मैं आपके साथ देखिए इस beautiful design की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। ये design, ये pattern देख लीजिए, कितना सुंदर, कितना प्यारा design है ये। इसे बनाने के लिए जो हमें फंदे चाहिए वो एट के मल्टीपल से। ये दो उल्टे फंदे, छः फंदों का ये design है। ये दोनों आठ फंदे हैं। आठ फंदे आठ फंदे आठ फंदे ऐसे करते हुए जाना है आपने। लास्ट में यहाँ पर दो फंदे तो pattern को इक्वल करने के लिए दो उल्टे फंदे और एक एक फंदा दोनों तरफ से स्टिच का, तो फोर फंदे हमें एक्स्ट्रा चाहिए, चार फंदे, ठीक है। आठ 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 इस तरह से फंदे डालते जाएंगे। लास्ट में चार फंदे एक्स्ट्रा डाल लेंगे तो pattern अच्छे से सेट हो जाएगा। इसे आप ladies के cardigan में, jacket में, gents के sweater में, किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। पास से भी दिखा देती हूँ, देखिए इस तरह से ये बहुत ही beautiful शानदार ये design बनकर आएगा। और अगर इस border की वीडियो अब तक नहीं देखी है, मेरे चैनल पर है इसकी वीडियो, तो आप वहां पर देख सकते हो। आज मैं आपको इस design के बारे में बताऊंगी। ये सीधी तरफ से इस तरह से और उल्टी तरफ से हमारा design इस तरह से डलेगा। सीधी तरफ से ये हमारा design शुरू होता है। तो यहाँ पर सिलाई में मैंने फंदे ले लिए हैं, ट्वेंटी फंदे, बीस फंदे डाले हैं सिलाई में। अब इसकी फर्स्ट रो हमारी सीधी तरफ से स्टार्ट होगी। तो फर्स्ट रो में पहला फंदा आप चाहे उतारिए, बनाइए, ये आपकी मर्जी है। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे, एक दो, दो फंदे उल्टे बनाने के बाद अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, छह फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच छः। अब इस स्टिच को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक रिपीट pattern है हमारा, दो फंदे उल्टे, छह फंदे सीधे। इन्हीं फंदों को आपने पूरी सिलाई में जितने भी आपके फंदे हैं इन्हीं design को दोहराते जाना है। फिर से आपके ये दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ करते हुए छह फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच और ये छः। लास्ट में आपके पास तीन फंदे बचेंगे, जिनमें से धागा अपनी तरफ करते हुए हमने दो फंदे तो उल्टे बना लेने हैं और एक फंदा हम सीधा बनाएंगे। इस तरह से करते हुए design की फर्स्ट रो हमने पूरी बनाकर आपने कंप्लीट कर लेनी है। अब सेकंड रो जो उल्टी तरफ से बनानी है, फर्स्ट फंदे को हमने उतारना है, धागा दूसरी तरफ कर लेना है, दो फंदे हम सीधे बना लेंगे, एक दो, दो फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ करते हुए छह फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः। अब इन्हीं फंदों को पूरी सिलाई में आपने बार बार रिपीट करते जाना है। स्टिच का फंदा तो मत काउंट कीजिएगा। देखिए ये दो फंदे सीधे, छह फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, छह फंदे उल्टे। अब फिर से इसी design को रिपीट करेंगे, धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, एक और ये दो, धागा अपनी तरफ, छह फंदे उल्टे, एक दो तीन, चार, पाँच और ये छः। धागा दूसरी तरफ करते हुए लास्ट में ये दो फंदे सीधे और एक फंदा उल्टा, इस तरह से। इस तरह से करते हुए हमने डिजाइन की सेकंड रो पूरी बना लेनी है। अब थर्ड रो, तीसरी सिलाई हमारी सीधी तरफ से देखिए कैसे करनी है। धागे को उतारे, फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ करते हुए ये दो फंदे उल्टे आएंगे, इन्हें उल्टा ही बना लेंगे, ठीक है। फिर धागा हमने दूसरी तरफ करना है, दूसरी तरफ धागा करते हुए एक फंदा हम सीधा बना लेंगे। अब एक ही फंदा ये, एक ये, आगे से सिलाई डालते हुए इस तरह से दो का एक करेंगे, ठीक है। दो का एक करने के बाद सिलाई पर ये एक, ये दो, इस तरह से हमने दो बार धागा घुमाना है। दो बार धागा घुमाने के बाद इस फंदे को उतार कर ऐसे आपने सीधा कर लेना है। दो फंदों में सिलाई डाल लेनी है, पीछे से दो का एक कर देना है, एक फंदा सीधा। और फ्रेंड्स एस स्टिच को छोड़ दीजिए, ठीक है। फिर उसके बाद हमने दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, आगे से सिलाई डाली इन दो फंदों में, दो का एक कर दिया। सिलाई पर दो बार धागा घुमाया, मतलब कि ये दो जालियां हमारी बन गई, क्योंकि दो फंदे कम हुए हैं, एक यहाँ से एक यहाँ से। यहाँ से हमने फंदे को सीधा किया, पीछे से सिलाई डाली, दो फंदों में दो का एक कर दिया, एक फंदा सीधा। अब इन्हीं फंदों को आपने बार बार रिपीट करना है। फिर से इन्हीं फंदों को रिपीट करेंगे तो दो फंदे पहले हम उल्टे बना लेंगे, ठीक है। धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक फंदा सीधा। अब एक फंदा ये, एक ये, आगे से सिलाई डाल लेंगे दोनों फंदों में, दो का एक कर देंगे। अब सिलाई पर ये एक बार धागा घुमाएंगे, ये दूसरी बार, दो बार धागा घुमाना है हमने, ठीक है। अब इसे उतारा, सीधा किया, दो फंदों में सिलाई डालेंगे, पीछे से दो का एक कर देंगे, एक फंदा सीधा। ऐसे ही करते हुए डिजाइन की पूरी रो आपने बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। लास्ट में ये तीन फंदे बचेंगे, जिनमें से हमने दो फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा बनाना है। ऐसे करते हुए डिजाइन की तीसरी सिलाई हमने बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब डिजाइन की चौथी सिलाई फोर्थ रो है। पहले फंदे को हम उतारेंगे, धागा दूसरी तरफ करते हुए हम दो फंदे सीधे बना लेंगे, ठीक है। फिर धागा अपनी तरफ, फिर ये दो फंदे पहले उल्टे बनाएंगे। अब यहाँ पर देखिए सिलाई में हमने दो बार बल दिया था ना, उसे ध्यान से देखिएगा, इसके दो फंदे बनाने हैं हमने। देखिए पहले तो जो ये वाला बल हमें दिखाई दे रहा है, एक बार तो हम इसे उल्टा बनाएंगे तो इसी एक बल को खोलेंगे, ठीक है। खुल गया ये। अब दूसरी बार हमने यहाँ से इसे ऐसे उल्टा बना लेना है। तो ये दो फंदे हो गए हमारे, दो फंदे ये वाले, तो टोटल ये छह फंदे हमारे उल्टे। अब इसी डिजाइन को पूरी सिलाई में आपने दोहराना है, दो फंदे सीधे, छह फंदे उल्टे। जो सिलाई पर हमने दो बल दिए हैं उससे दो फंदे ही बनाने हैं, आपने इस बात का ध्यान रखना है, नहीं तो हमारे फंदे कम हो जाएँगे। देखिए इसी डिजाइन को फिर से बनाकर दिखाती हूँ। तो धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ करते हुए दो फंदे ये उल्टे। उल्टे बनाने के बाद अब फिर से ध्यान से देखिएगा हमने इस बल को कैसे बनाना है, ठीक है। देखिए पहले तो सिंपल यहाँ पर ये वाला जो धागा है हमारा, इसे ऐसे उल्टा बना लेंगे, इसे एक बार खोल देंगे। अब हमने इस वाले धागे को फिर से हमने देखिए ये सिलाई पर बल है हमारा, देखिए ऐसे, ठीक है, ऐसे इसमें सिलाई डालनी है हमने, इसे भी उल्टा बना लेना है। फिर ये दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, धागा दूसरी तरफ, लास्ट के ये दो फंदे सीधे और एक फंदा उल्टा। ऐसे करते हुए डिजाइन की चौथी सिलाई फोर्थ रो हमने पूरी बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब रो फाइव, ठीक है, रो फाइव देखिए कैसे करेंगे। फर्स्ट फंदे को उतार देंगे, धागा अपनी तरफ करते हुए ये दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक फंदा ये, एक ये, आगे से सिलाई डालेंगे इन दोनों फंदों में, दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ, यहाँ पर जाली डालेंगे। ये जाली से हमारे दो फंदे जो बने थे, इन दोनों फंदों को हम सीधा बनाएंगे। धागा अपनी तरफ रखा है, देखिए यहाँ पर जाली भी डल गई, ये दो फंदे सीधे हो गए। फिर धागा अपनी तरफ, फिर से यहाँ पर जाली डालेंगे, इस फंदे को उतार कर सीधा करेंगे, इन दोनों फंदों में सिलाई डालेंगे, पीछे से दो का एक कर देंगे। तो फ्रेंड्स देखिए क्या किया हमने, फर्स्ट फंदे को उतारा, दो फंदे उल्टे, फिर दो का एक कर दिया, आगे से सिलाई डालते हुए जाली डाली, दो फंदे सीधे, फिर से जाली, दो का एक किया, पीछे से सिलाई डालते हुए। इसी डिजाइन को रिपीट करेंगे तो धागा अपनी तरफ करते हुए दो फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा ये, एक ये, दोनों में आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक, फिर धागा अपनी तरफ यहाँ पर जाली डालेंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को उतार कर सीधा करेंगे, दो फंदों में सिलाई डाली, पीछे से जाली डाल दी और ये दो का एक कर दिया। धागा अपनी तरफ करते हुए दो फंदे ये उल्टे, एक फंदा सीधा। ऐसे करते हुए डिजाइन की पूरी रो हमने बनाकर ये कंप्लीट कर ली है। अब उल्टी तरफ से हमारे डिजाइन की ये छठी सिलाई है और pattern की लास्ट रो है। फर्स्ट फंदे को उतारिए, धागा दूसरी तरफ कर लीजिए, ये दो फंदे सीधे बनाइए, धागा अपनी तरफ करते हुए फिर से ये छह फंदे उल्टे, ये एक फंदा उल्टा, इस जाली वाले फंदे को भी हमने उल्टा ही बनाना है, ठीक है। ये टोटल हमारे छह फंदे हैं। देखिए ये दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। तो इन्हीं आठ फंदों को फ्रेंड्स हमने बार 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 रिपीट करना है। फिर से रिपीट करेंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ करेंगे, छह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। लास्ट में ये दो फंदे सीधे और एक फंदा उल्टा। ऐसे करते हुए ये पूरी रो हमने बनाकर कंप्लीट कर ली है। तो फ्रेंड्स ये छह सिलाइयों का हमारा डिज़ाइन है। छह सिलाइयों में ये इतना डिज़ाइन आपका बनकर आएगा। इन्हीं छह सिलाइयों को आपने बार बार रिपीट करना है। फर्स्ट रो से रिपीट करना है, फर्स्ट फंदा उतारना है, दो फंदे उल्टे, छह सीधे, दो उल्टे, छह सीधे, ऐसे करते हुए पूरी रो बना लेंगे। डिज़ाइन को आप आगे आगे बनाओगे ना तो इस तरह से देखिए ये beautiful design आपका बनकर रेडी हो जाएगा। बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा, बहुत ही लाजवाब डिज़ाइन है। प्लीज़ इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि बहुत सुंदर लग रहा है ये डिज़ाइन बना हुआ। तो फ्रेंड्स अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो, मेरा बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को लाइक और शेयर, शेयर भी ज़रूर किया कीजिए। आप वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूला कीजिए। मैं फिर मिलूंगी ऐसे ही एक नए डिज़ाइन के साथ। Bye bye, have a nice day.